आइए सुनते हैं पाठ Baal Govind भगत। इसके लेखक हैं राम वृक्ष बेनीपुरी। पृष्ठ संख्या अड़सठ से छिहत्तर। राम वृक्ष बेनीपुरी। राम वृक्ष बेनीपुरी का जन्म बिहार के मुजफ्फरपुर ज़िले के बेनीपुर गाँव में सन 1899 में हुआ। माता पिता का निधन बचपन में ही हो जाने के कारण जीवन के आरंभिक वर्ष अभावों, कठिनाइयों और संघर्षों में बीते। दसवीं तक की शिक्षा प्राप्त करने के बाद वे सन 1920 में राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन से सक्रिय रूप से जुड़ गए। कई बार जेल भी गए। उनका देहावसान सन 1968 में हुआ। पंद्रह वर्ष की अवस्था में बेनीपुरी जी की रचनाएँ पत्र पत्रिकाओं में छपने लगीं। वे बेहद प्रतिभाशाली पत्रकार थे। उन्होंने अनेक दैनिक, साप्ताहिक और मासिक पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया, जिनमें तरुण भारत, किसान मित्र, बालक, युवक, योगी, जनता, जनवाणी और नई धारा उल्लेखनीय है। गद्य की विविध विधाओं में उनके लेखन को व्यापक प्रतिष्ठा मिली। उनका पूरा साहित्य बेनीपुरी रचनावली के आठ खंडों में प्रकाशित है। उनकी रचना यात्रा के महत्वपूर्ण पड़ाव हैं। पतितों के देश में ये एक उपन्यास है। चिता के फूल एक कहानी, अंबपाली एक नाटक, माटी की मूर्तें रेखाचित्र, पैरों में पंख बांधकर यात्रा वृतांत, जंजीरें और दीवारें संस्मरण आदि। उनकी रचनाओं में स्वाधीनता की चेतना, मनुष्यता की चिंता और इतिहास की युगानुरूप व्याख्या है। विशिष्ट शैलीकार होने के कारण उन्हें कलम का जादूगर कहा जाता है। Baal Govind भगत रेखाचित्र के माध्यम से लेखक ने एक ऐसे विलक्षण चरित्र का उद्घाटन किया है जो मनुष्यता, लोक संस्कृति और सामूहिक चेतना का प्रतीक है। वेशभूषा या बाह्य अनुष्ठानों से कोई संन्यासी नहीं होता। सन्यास का आधार जीवन के मानवीय सरोकार होते हैं। Baal Govind भगत इसी आधार पर लेखक को संन्यासी लगते हैं। यह पाठ सामाजिक रूढ़ियों पर भी प्रहार करता है। इस रेखाचित्र की एक विशेषता यह है कि Baal Govind भगत के माध्यम से ग्रामीण जीवन की सजीव झांकी देखने को मिलती है। Baal Govind भगत। Baal Govind भगत मझोले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे। साठ से ऊपर के ही होंगे। बाल पक गए थे। लंबी दाढ़ी या जटा जूट तो नहीं रखते थे, लेकिन हमेशा उनका चेहरा सफ़ेद बालों से ही जगमग किए रहता। कपड़े बिल्कुल कम पहनते। कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर में कबीर पंथियों की सी कनफटी टोपी। जब जाड़ा आता, तब एक काली कमली ऊपर से ओढ़े रहते। मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामानंदी चंदन, जो नाक के एक छोर से ही औरतों के टीके की तरह शुरू होता। गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडोल माला बांधे रहते।
ऊपर की तस्वीर से यह नहीं माना जाए कि Baal Govind भगत साधु थे। नहीं, बिल्कुल गृहस्थ। उनकी गृहिणी की तो मुझे याद नहीं, उनके बेटे और पतूही को तो मैंने देखा था। थोड़ी खेतीबाड़ी भी थी, एक अच्छा साफ़ सुथरा मकान भी था। लेकिन खेतीबाड़ी करते, परिवार रखते थे, Baal Govind भगत साधु थे। साधु की सब परिभाषाओं में खरे उतरने वाले। कबीर को साहब मानते थे, उन्हीं के गीतों को गाते, उन्हीं के आदेशों पर चलते, कभी झूठ नहीं बोलते, खराब व्यवहार करते, किसी से भी दो टूक बात करने में संकोच नहीं करते, ना किसी से खामखा झगड़ा मोल लेते, किसी की चीज़ नहीं छूते, ना बिना पूछे व्यवहार मिलाते। इस नियम को कभी कभी इतनी बारीकी तक ले जाते कि लोगों को कुतूहल होता, कभी वह दूसरों के खेत में शौच के लिए भी नहीं बैठते। वह गृहस्थ थे, लेकिन उनकी सब चीज़ साहब की थी। जो कुछ खेत में पैदा होता, सिर पर लाद कर पहले उसे साहब के दरबार में ले जाते, जो उनके घर से चार कोस दूर पर था, एक कबीर पंथी मठ से मतलब। वो दरबार में भेंट रूप रख लिया जाकर प्रसाद के रूप में जो उन्हें मिलता, उसे घर लाते और उसी से गुजर चलाते। इन सब के ऊपर मैं तो मुग्ध था। उनके मधुर गान पर जो सदा सर्वदा ही सुनने को मिलते। कबीर के वे सीधे साधे पद जो उनके कंठ से निकलकर सजीव हो उठते। आषाढ़ की रिमझिम है, समूचा गाँव खेतों में उतर पड़ा है। कहीं हल चल रहे हैं, कहीं रोपनी हो रही है। धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं, औरतें कलेवा लेकर मेड़ पर बैठी हैं। आसमान बादल से घिरा है, धूप का नाम नहीं है, ठंडी पुरवाई चल रही। ऐसे ही समय आपके कानों में एक स्वर तरंग झंकार सी कर उठी। यह क्या है? यह कौन है? यह पूछना ना पड़ेगा। Baal Govind भगत समूचा शरीर कीचड़ में लिथड़े अपने खेत में रोपनी कर रहे हैं। उनकी अंगुली एक एक धान के पौधे को पंक्तिबद्ध खेत में बिठा रही है। उनका कंठ एक एक शब्द को संगीत के जीने पर चढ़ाकर कुछ को ऊपर स्वर्ग की ओर भेज रहा है और कुछ को इस पृथ्वी की मिट्टी पर खड़े लोगों के कानों की ओर। बच्चे खेलते हुए झूम उठते हैं, मेड़ पर खड़ी औरतों के होंठ कांप उठते हैं, वे गुनगुनाने लगती हैं, हलवाहों के पैर ताल से उठने लगते हैं, रोपनी करने वाले की अंगुलियाँ एक अजीब क्रम में चलने लगती हैं। Baal Govind भगत का यह संगीत है या जादू? भादों की वो अंधेरी अधर दिया। अभी थोड़ी देर पहले मूसलाधार वर्षा खत्म हुई थी। बादलों की गरज, बिजली की तड़प में आपने कुछ नहीं सुना हो, किंतु अब झिल्ली की झंकार या दादुरों की टर्र टर्र Baal Govind भगत के संगीत को अपने कोलाहल में डुबो नहीं सकती। उनकी खंजड़ी टिमक टिमक बज रही है और वे गा रहे हैं, गोदी में पीवा चमक उठे सखिया, चीहू उठे ना, हाँ, पिया तो गोद में है, किंतु वह समझती है वो अकेली है। चमक उठती है, चींक उठती है। उसी भरे बादलों वाले भादों की आधी रात में उनका ये गाना अंधेरे में अकस्मात कौंध उठने वाली बिजली की तरह किसे न चौंका देता। अरे, अब सारा संसार निस्तब्धता में सोया है। Baal Govind भगत का संगीत जाग रहा है, जगा रहा है। तेरी गठरी में लागा चोर मुसाफिर, जाग जरा। कार्तिक आया नहीं कि Baal Govind भगत की प्रभातियाँ शुरू हुईं, जो फागुन तक चला करती। इन दिनों वो सवेरे ही उठते, न जाने किस वक्त जगकर वो नदी स्नान को जाते, गाँव से दो मील दूर। वहाँ से नहा धोकर लौटते और गाँव के बाहर ही पोखरे के ऊँचे भिंडे पर अपनी खंजड़ी लेकर जा बैठते और अपने गाने टेरने लगते। मैं शुरू से ही देर तक सोने वाला हूँ, किंतु एक दिन माघ की उस दांत किटकिटाने वाली भोर में भी उनका संगीत मुझे पोखरे पर ले गया था। अभी आसमान के तारों के दीपक बुझे नहीं थे। हाँ, पूरब में लोही लग गई थी, जिसकी लालिमा को शुक्र तारा और बढ़ा रहा था। खेत, बगीचा, घर सब कुछ कुहासा छा रहा था। सारा वातावरण अजीब रहस्य से आवृत मालूम पड़ता था। उस रहस्यमय वातावरण में एक कुश की चटाई पर पूरा मुँह काली कमली ओढ़े Baal Govind भगत अपनी खंजड़ी लिए बैठे थे। उन्हें मुँह से शब्दों का तांता लगा था। उनकी उंगलियाँ खंजड़ी पर लगातार चल रही थी। गाते गाते इतने मस्त हो जाते, इतने सुर में आते, उत्तेजित हो उठते कि मालूम होता आप खड़े हो जाएँगे। कमली तो बार बार सिर से नीचे सरक जाती। मैं जाड़े से कपकपा रहा था, किंतु तारे की छांव में भी उनके मस्तक के श्रम बिंदु जब तब चमक ही पड़ते। गर्मियों में उनकी संझा कितनी उमस भरी शाम को ना शीतल करती। अपने घर के आँगन में आसन जमा बैठते, गाँव के उनके कुछ प्रेमी भी जुट जाते, खंजड़ियों और करतालों की भरमार हो जाती। एक पद Baal Govind भगत कह जाते, उनकी प्रेमी मंडली उसे दोहराती, तिहराती। धीरे धीरे स्वर ऊँचा होने लगता, एक निश्चित ताल, एक निश्चित गति से। उस ताल स्वर के चढ़ाव के साथ श्रोताओं के मन भी ऊपर उठने लगते। धीरे धीरे मन तन पर हावी उठता। होते होते एक क्षण ऐसा आता कि बीच में खंजड़ी लिए Baal Govind भगत नाच रहे हैं और उनके साथ ही सबके तन और मन नृत्यशील हो उठे हैं। सारा आँगन नृत्य और संगीत से ओतप्रोत है। Baal Govind भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष उस दिन देखा गया जिस दिन उनका बेटा मरा। इकलौता बेटा था वो, कुछ सुस्त और बोदा सा था, किंतु इसी कारण Baal Govind भगत उसे और भी मानते। उनकी समझ में ऐसे आदमियों पर ही ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए या प्यार करना चाहिए, क्योंकि ये निगरानी और मोहब्बत के ज़्यादा हकदार होते हैं।
बड़ी साध से उसकी शादी कराई थी। पतोही बड़ी ही सुभग और सुशील मिली थी। घर की पूरी प्रबंधिका बनकर भगत को बहुत कुछ दुनियादारी से निवृत्त कर दिया था उसने। उनका बेटा बीमार है, इसकी खबर रखने की लोगों को कहाँ फुर्सत, किंतु मौत तो अपनी ओर सबका ध्यान खींची रहती है। हमने सुना Baal Govind भगत का बेटा मर गया। कुतूहलवश उनके घर गया, देखकर दंग रह गया। बेटे को आँगन में एक चटाई पर लिटाकर एक सफेद कपड़े से ढांक रखा था। वह कुछ फूल तो हमेशा ही रोपते रहते, उन फूलों में से कुछ तोड़कर उस पर बिखरा दिए। फूल और तुलसी दल भी। सिरहाने एक चिराग जला रखा था और उसके सामने जमीन पर ही आसन जमाए गीत गाए चले जा रहे हैं। वही पुराना स्वर, वही पुरानी तल्लीनता। घर में पतोही रो रही है, जिसे गाँव की स्त्रियाँ चुप कराने की कोशिश कर रही हैं, किंतु Baal Govind भगत गाए जा रहे हैं। हाँ, गाते गाते कभी कभी पतोही के नजदीक भी आ जाते और उसे रोने के बदले उत्सव मनाने को कहते। आत्मा परमात्मा के पास चली गई, विरहनी अपने प्रेमी से जा मिली, भला इससे बढ़कर आनंद की कौन बात। मैं कभी कभी सोचता ये पागल तो नहीं हो गए, किंतु नहीं, वो जो कुछ कह रहे थे उसमें उनका विश्वास बोल रहा था, वो चरम विश्वास जो हमेशा ही मृत्यु पर विजयी होता आया है। बेटे की क्रियाकर्म में तू नहीं गया, पतोहू से ही आग दिलाई उसकी, किंतु ज्यों ही श्राद्ध की अवधि पूरी हो गई, पतोहू के भाई को बुलाकर उसके साथ कर दिया, यह आदेश देते हुए कि इसकी दूसरी शादी कर देना। इधर पतोही रो रो कर कहती, मैं चली जाऊँगी तो बुढ़ापे में कौन आपके लिए भोजन बनाएगा, बीमार पड़े तो कौन एक चुल्लू पानी भी देगा, मैं पैर पड़ती हूँ, मुझे अपने चरणों से अलग नहीं कीजिए। लेकिन भगत का निर्णय अटल था, तू जा, नहीं तो मैं ही इस घर को छोड़कर चल दूँगा। यह थी उनकी आखिरी दलील, और इस दलील के आगे बेचारी की क्या चलती। Baal Govind भगत की मौत उन्हीं के अनुरूप हुई। वो हर वर्ष गंगा स्नान करने जाते। स्नान पर उतनी आस्था नहीं रखते जितना संत समागम और लोक दर्शन पर। पैदल ही जाते। करीब तीस कोस पर गंगा थी। साधु को संबल लेने का क्या हक, और गृहस्थ किसी से भिक्षा क्यों मांगे? अतः घर से खाकर चलते तो फिर घर पर ही लौटकर खाते। रास्ते भर खंजड़ी बजाते, गाते, जहाँ प्यास लगती पानी पी लेते। चार पाँच दिन आने जाने में लगते, किंतु इस लंबे उपवास में भी वही मस्ती। अब बुढ़ापा आ गया था, किंतु टेक वही जवानी वाली। इस बार लौटे तो तबीयत कुछ सुस्त थी। खाने पीने के बाद भी तबीयत नहीं सुधरी, थोड़ा बुखार आने लगा, किंतु नेम व्रत तो छोड़ने वाले नहीं थे। वही दोनों जून गीत, स्नान ध्यान, खेती बाड़ी देखना, दिन दिन छींचने लगे। लोगों ने नहाने धोने से मना किया, आराम करने को कहा, किंतु हंसकर टाल देते रहे। उस दिन भी संध्या में गीत गाए, किंतु मालूम होता जैसे तागा टूट गया हो, माला का एक एक दाना बिखरा हुआ। भोर में लोगों ने गीत नहीं सुना। जाकर देखा तो Baal Govind भगत नहीं रहे, सिर्फ उनका पंजर पड़ा है।
प्रश्न अभ्यास। एक, खेतीबाड़ी से जुड़े गृहस्थ Baal Govind भगत अपनी किन चारित्रिक विशेषताओं के कारण साधु कहलाते थे? दो, भगत की पुत्र वधु उन्हें अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी? तीन, भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावनाएँ किस तरह व्यक्त की? चार, भगत के व्यक्तित्व और उनकी वेशभूषा का अपने शब्दों में चित्र प्रस्तुत कीजिए। पाँच, Baal Govind भगत की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण क्यों थी? छह, पाठ के आधार पर Baal Govind भगत के मधुर गायन की विशेषताएँ लिखिए। सात, कुछ मार्मिक प्रसंगों के आधार पर यह दिखाई देता है कि Baal Govind भगत प्रचलित सामाजिक मान्यताओं को नहीं मानते थे। पाठ के आधार पर उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए। आठ, धान की रोपाई के समय समूचे माहौल को भगत की स्वर लहरियाँ किस तरह चमत्कृत कर देती थीं, उस माहौल का शब्द चित्र प्रस्तुत कीजिए। रचना और अभिव्यक्ति। नौ, पाठ के आधार पर बताएँ कि Baal Govind भगत की कबीर पर श्रद्धा किन किन रूपों में प्रकट हुई है। दस, आपकी दृष्टि में भगत की कबीर पर अगाध श्रद्धा के क्या कारण रहे होंगे? ग्यारह, गाँव का सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश आषाढ़ चढ़ते ही उल्लास से क्यों भर जाता है? बारह, ऊपर की तस्वीर से यह नहीं माना जाए कि Baal Govind भगत साधु थे। क्या साधु की पहचान पहनावे के आधार पर की जानी चाहिए? आप किन आधारों पर सुनिश्चित करेंगे कि अमुक व्यक्ति साधु है? तेरह, मोह और प्रेम में अंतर होता है। भगत के जीवन की किस घटना के आधार पर इस कथन का सच सिद्ध करेंगे? भाषा अध्ययन। चौदह, इस पाठ में आए कोई दस क्रिया विशेषण छांट कर लिखिए और उनके भेद भी बताइए। पाठ्येतर सक्रियता। पाठ में ऋतुओं के बहुत ही सुंदर शब्द चित्र उकेरे गए हैं। बदलते हुए मौसम को दर्शाते हुए फ़ोटो का संग्रह कर एक एल्बम तैयार कीजिए। पाठ में आषाढ़, भादो, माघ आदि में विक्रम संवत कैलेंडर के मासों के नाम आए हैं। ये कैलेंडर किस माह से आरंभ होता है, महीनों की सूची तैयार कीजिए। कार्तिक के आते ही भगत प्रभाती गाया करते थे। प्रभाती प्रातःकाल गाए जाने वाले गीतों को कहते हैं। प्रभाती गायन का संकलन कीजिए और उसकी संगीतमय प्रस्तुति कीजिए। इस पाठ में जो ग्राम्य संस्कृति की झलक मिलती है, वो आपके आसपास के वातावरण से कैसे भिन्न है? शब्द संपदा, मंझोला अर्थात न बहुत बड़ा न बहुत छोटा, कमली अर्थात कंबल, पतोहू अर्थात पुत्रवधु, पुत्र की स्त्री, रोपनी यानी धान की रोपाई, कलेवा अर्थात सवेरे का जलपान, पुरवाई अर्थात पूरब की ओर से बहने वाली हवा।
अधरतिया अर्थात आधी रात, खंजड़ी अर्थात ढपली के ढंग का परंतु आकार में उससे छोटा एक वाद्य यंत्र निस्तब्धता अर्थात सन्नाटा, लोही यानी प्रातःकाल की लालिमा, कुहासा अर्थात कोहरा, आवृत अर्थात ढका हुआ, आच्छादित, कुश अर्थात एक प्रकार की नुकीली घास, बोदा अर्थात कम बुद्धि वाला, संबल अर्थात सहारा। यह भी जाने, प्रभातियाँ मुख्य रूप से बच्चों को जगाने के लिए गाई जाती हैं। प्रभाती में सूर्योदय से कुछ समय पूर्व से लेकर कुछ समय बाद तक का वर्णन होता है। प्रभातियों का भाव क्षेत्र व्यापक और यथार्थ के अधिक निकट होता है। प्रभातियों या जागरण गीतों में केवल सुकोमल भावनाएँ ही नहीं, वनन वीरता, साहस और उत्साह की बातें भी कही जाती हैं। कुछ कवियों ने प्रभातियों में राष्ट्रीय चेतना और विकास की भावना को पिरोने का प्रयास किया है। श्री शंभुदयाल सक्सेना द्वारा रचित एक प्रभाती। पलकें खोलो रैन सिरानी, बाबा चले खेत को हल ले सखियाँ भरती पानी, बहुएँ घर घर छाछ बिलोती, गाती गीत मथानी, चरखे के संग गुनगुन करती, सूत कातती नानी, मंगल गाती चील चलैया, आसमान फैरानी, रोम रोम में रमी लाडली, जीवन ज्योत सुहानी, आलस छोड़ो, उठो न सुख दे, मैं तब मोल बिकानी, पलकें खोलो हे कल्याणी।